सूत्रों से पता चला है कि पूर्व भारतीय बल्लेबाज VVS Laxman ने Shubhman Gill, Cheteshwar Pujara और Shubhman Gill, Cheteshwar Pujara और Ajinkya Rahane को वार्न किया है कि एक ही गलती बार बार ना दोहराएं। नमस्कार, मैं हूं ऋतिक कपूर और आप सभी का स्वागत है India News Sports में। न्यूजीलैंड के खिलाफ जो भारतीय टीम का पहला टेस्ट था जो कि कानपुर में खेला गया था, उसका परिणाम ड्रॉ ड्रॉ था। दूसरा टेस्ट मैच का परिणाम था कि भारत भारतीय टीम जीत गई थी, जिसका रिजल्ट था कि भारतीय टीम तीन सौ बहत्तर रनों से जीत गई थी। उसमें भी मिडल ऑर्डर कोलैप्स हो गया था, जिसमें Gill ने अपनी विकेट सेट होने के बाद दे दी थी और Cheteshwar Pujara और Ajinkya Rahane ने अपनी विकेट यूं ही दे दी, आ, आए और चले गए। जो कि अब जैसे कि कल आ, साउथ अफ्रीका टूर का आ, टेस्ट दौरा अनाउंस हुआ है, उनकी विकेट स्क्वाड अनाउंस हुई है, उसमें उसमें क्या कहते हैं कि आ, जिसमें तीन तीन मैच की Test series है, उसमें Ajinkya Rahane और Pujara Gill Pujara ने और Gill ने एक ही गलती ना दोहराए, जो कि पैटर्न बनती जा रही है, जो कि जब जैसे ही बॉलर बॉल डालता है उनका निक यानी कि एज लेके बॉल विकेट कीपर के पास चली जाती है और Gill की एक ही गलती बार बार दोहराई जा रही है कि जब वो फ्रंट फुट लेते हैं तब बॉल इन स्विंगर आती आती हुई इन स्विंगर में बीट हो जाते हैं। इसी के चलते VVS Laxman ने यह यह भी यह भी कहा कि न्यूजीलैंड के खिलाफ जैसे ही Gill आउट हुए थे अंदर इन स्विंगर, उसी वह वह सेम गलती न्यूज साउथ अफ्रीका के टूर पर ना दोहराएं। बस उन्होंने अभी फ़िलहाल के लिए इतना ही कहा और आगे की अच्छी न्यूज़ के लिए India News चैनल के Sports डेस्क को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। नमस्कार।